तेरा सोना का चैन बहुत ही अच्छा लग रहा है। मम्मी सोना का चैन तू किसको देगी? मुझे देगी कि तोती को देगी?
वो किसी को नहीं मिलेगा ये लास्ट जो हमको सेवा करेगा ना उसको ही मिलेगा।
हाँ उसको देगी मतलब बहू को देगी।
हम्म जो लास्ट हमारा करेगा वो उसको ही है।
आज। हाँ मम्मी, बहू को देना ही चाहिए, है कि नहीं?
हम्म।
हाँ चलो। मम्मी ने अपना चैन और कान में का बचा के रखी है अपनी बहू के लिए, है ना मम्मी? अपनी बहू के लिए बचाई है ना?
हम्म।
लेकिन मम्मी तू मुझे ही दे दे, मैं ही तेरा सेवा करूँगी।
आप घर में बैठना।
यहाँ पे आग जलाया हुआ है, यहाँ पे दस दिन से ना अच्छी मतलब अच्छा सूखा सूखा मौसम किया हुआ है। तो मम्मी ने, मम्मी के मतलब घर के पास ना काफ़ी पेड़ वगैरह टूट गए थे तो आग जल रही है, देख लीजिए। इतनी सारी मोटी मोटी लकड़ियाँ हैं। इस देखिए मेरी मम्मी का जो घर है वो बहुत बढ़िया से बन चुका है, बिल्कुल तैयार हो चुका है। नीचे आ बेबी, नीचे आ।
इधर आओ
क्या कर रहा है इधर? हाँ?
अरे खाना उड़ा बैठा रहता है ऐसे मार मत रे बींद देगा फटाक
वैसा मत कर। और यहाँ पे देखिए कितने सारे अच्छे अच्छे पत्ते हुए, हल्दी के पत्ते हैं ये।
उधरे से उधरे। गिरेगी तो दांतवा टूट जाएगा चमक मत।
बहुत सारे हुए हैं यहाँ पर, ये साइड से बहुत काफ़ी सारा है। मैं आपको और गाइस देखिए मम्मी के घर में ना कितना बढ़िया वाला पौधा है। ये ये जो पौधा है ना बहुत अच्छी लग रही है। आजकल तो नए नए पत्ते इसके निकल आए हैं। देखिए आप देखने में काफ़ी खूबसूरत लग रही है। और मैं आपको एक और दिखाती हूँ, ये भी बहुत अच्छी लगती है। इसमें मतलब बारीक बारीक छींटे छींटे हैं ना, ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद पड़ती है। एक और दिखाती हूँ आपको, ये पिंक कलर के इसके पत्ते ना काफ़ी लंबे होते हैं और इसकी जो झाड़ होती है ना पौधा, वो भी काफ़ी लंबा होता है। और मेरी मम्मी देखिए यहाँ पे, और मेरी मम्मी बाहर आग जलाती है। कारण ये है कि हम लोग ना सब बाहर ही बैठे हुए हैं तो काफ़ी मच्छर लगती है ना, इस वजह से मम्मी जो है थोड़ा धुआँ कर रही है। और ये धुआँ मुझे देखने में बहुत प्यारी और बहुत ही अच्छी लग रही थी, तो मैंने ना वीडियो ले लिया है क्योंकि मुझे देखने में ही बहुत अच्छी लग रही थी। मैंने सोचा कि मेरे साथ ना आप लोग भी देखिए, यही वजह है। और गाइस आपने घर तो देख ही लिया है कितना बढ़िया से घर जो है मम्मी का बन चुका है। और यहाँ ना मौसम जो पंद्रह दिन से बहुत बढ़िया किया हुआ है, ना तो धूप होती है ना तो बारिश होती है। और देखिए यहाँ पे मैं बेबी को बुला रही हूँ। बेबी ना बार बार नल के पास चली जाती है हाथ धोने के लिए, तो मैं उसे आवाज़ दे रही थी आजा आजा, तो फिर वो आई मेरे पास, सेकंड भर रुकी, फिर से वो जो है दौड़ के चले गई। और हम लोग आज ना मम्मी के घर आए थे दोपहर को ही। तो आज का जो दिन है वो संडे का दिन है। मैं आ गई थी दोपहर को ही, करीबन एक बजे आई थी यहाँ पे घूमने। और देखिए आज आग जो इतनी बढ़िया जल रही है, बहुत बढ़िया जल रही है। और ये वाला जो टाइम है गाइस बज गए साढ़े पाँच, तो मैं निकलूँगी यहाँ से बाहर, जाने वाली हूँ मार्केट। और हस्बैंड जो है मुझे रास्ते पे मिल जाएंगे, तो मैं निकल पड़ी हूँ। और ये साइड देखिए कितना बढ़िया लग रहा है देखने में। और यहाँ से मैं आपको दिखाऊंगी आसमान में ना एरोप्लेन उड़ रहा है, बहुत अच्छा लग रहा था ये साइड का व्यू तो देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। और ये साइड में गाइस देखिए धूप कितना मतलब बहुत ज़्यादा धूप यहाँ पे मतलब रोड पे ना बहुत ही धूप नज़र आ रही थी। तो व्यू व्यू जो है बहुत सुंदर लग रहा है, देख लीजिए आप लोग भी। और ये साइड बहुत सारे नारियल की जो पेड़ है ना, बहुत सारे। तो मैं आ गई हूँ हाईवे पे, मैं अपने हस्बैंड का वेट कर रही हूँ। तो देखिए मेरे हस्बैंड भी आ चुके हैं, ये जस्ट उतरे हैं बस से और यहाँ पे खड़े हो गए थे। मैंने इनको ना दूर से ही हाथ दिखा दिया था। तो आ गई हूँ मैं शॉप में, जैसे कि सुपर मार्केट वगैरह होता है ना, स्टोर कहते हैं उसे। तो यहाँ पे आ गई हूँ मैं कुछ सामान लेने के लिए। तो मैं यहाँ पे कस्टर्ड पाउडर देख तो रही थी, लेकिन गाइस मैंने लिया नहीं, क्योंकि मैंने <clears throat> ऑलरेडी बहुत सारे सामान ले लिए इस वजह से। तो शाम को गाइस ये वाला जो टाइम है बज रहे साढ़े नौ बजे। आने के बाद ना हुआ ये, और आने के बाद मैंने सारी सब्जियों को धो लिया, जैसे कि मैं बना रही हूँ आलू बीन्स की सब्ज़ी। तो बहुत ही जल्दी जल्दी मैं बनाऊंगी। और साढ़े नौ इसलिए बज गए हैं क्योंकि हस्बैंड की ना कमर में मोच आ गई, तो उनको मालिश करने में काफ़ी टाइम लग गया है, वो अच्छे से चल नहीं पा रहे थे, तो उनको मैंने मालिश किया। तो आलू बीन्स की मैं सब्ज़ी बना रही हूँ। यहाँ पे मैंने ले लिया मस्टर्ड ऑयल। सबसे पहले मैं डाल दूँगी लहसुन, उसके बाद प्याज और आलू वगैरह डाल के ना बढ़िया से भूनूंगी। उसके बाद एक से दो मिनट के बाद जो है बीन्स को भी ऐड कर दूँगी। यहाँ बढ़िया से एक एक ही मिनट भूनूंगी, फिर हरी मिर्ची डाल दूँगी दो, बस ऐसे ही तोड़ के। फिर मैंने बीन्स डाल दिया और स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे और इसे बढ़िया से मिक्स करेंगे। और यहाँ पे ना ढक्कन लगा के थोड़ी देर जो है भुनने देंगे। भुनने के बाद मैंने इसमें सारे ड्राई मसाले डाल दिए, जैसे कि हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला। और हमारी सब्ज़ी यहाँ पे बिल्कुल तैयार हो चुकी है। तो मैंने थोड़ा सा धनिया पत्ता ऐड कर दिया है। फटाफट से जो है मेरी सब्ज़ी तैयार है। और चलिए मैं आपको बताती हूँ तो बताती हूँ कि बेलना से रोटी को कैसे फुलाया जाता है। तो देख लीजिए ये मेरा तरीका है। मैं कभी ऐसे भी बेलना से जो है रोटी या फुलाती हूँ। देख लीजिए बिल्कुल ऐसे बहुत ही आसानी से बन जाती है। और उसके बाद जो है मैं हाथ से फुलाऊँगी। पहली जो रोटी होती है मैं बेलना से फुलाती हूँ, कपड़े वगैरह मैं ज़्यादा यूज़ नहीं करती हूँ। कपड़े वगैरह यूज़ करने से होता ये है कि कपड़े ना जल भी जाते हैं, बहुत बार ऐसा हो चुका है। मेरे बहुत सारे ना जो टॉवेल होते हैं ना, किचन टॉवेल, वो बहुत जल भी चुके हैं बहुत सारे, आपने देखा भी होगा मेरे व्लॉग में। तो मैं इस तरीके से फुलाती हूँ, मुझे आसान लगता है तो मैं फुलाती हूँ। तो फटाफट से यहाँ पे रोटियों को देखिए मैं हाथों से भी फुलाती हूँ, मतलब रोटी के ऊपर एक रोटी रख देंगे और थोड़ा हल्के हाथों से ना प्रेस करेंगे ना तो रोटी जो है बहुत बढ़िया से फूल जाती है। इसी तरीके से मैंने ना सात आठ रोटियाँ बनाए। और इसके बाद गाइस खाना जो है रात का डिनर बनते बनते काफ़ी लेट हो गया, लगभग पौने ग्यारह तो हो गए। इसके बाद हम लोग मतलब रात का जो डिनर है वो करेंगे और हम लोग सो जाएंगे। गाइस आप लोगों को ना वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।
मैं आप लोगों से हमेशा मिलूँगी नए नए व्लॉग के साथ नए नए रेसिपी के साथ। तो आपको मेरा व्लॉग कैसा लगा ज़रूर से बताइएगा। और गाइस कल ना रक्षाबंधन है तो आप सभी को हैप्पी रक्षाबंधन, अच्छे से रक्षाबंधन जो है भाई बहन जो भी है अच्छे से मनाइए, खुशियाँ मनाइए। हमारा जो आशीर्वाद है आप लोगों के साथ है और गाइस अपने भी ढेर सारे आशीर्वाद जो है मुझे दीजिए, जो भी भाई बहन है मैं उनको कह रही हूँ। तो मिलते हैं अगली ब्लॉग में, ओके, तब तक के लिए बाय बाय।